हाय फ्रेंड्स, आपका मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Crocin ड्रॉप के बारे में बात करने वाले हैं। उसका उपयोग क्या है, नुकसान, बचाव, खुराक, सारी चीज़ों की बात करेंगे, तो इस वीडियो में बने रहें। और इससे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया, तो कृपया इसे लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, ताकि हम आप तक ऐसे बहुत सारे मेडिसिन के वीडियो आप तक ला सके जो आपके लिए उपयोगी हों। तो दोस्तों, इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको यहाँ पे जो रेड बटन दिख रही है वीडियो के नीचे, उसे प्रेस करेंगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाए। बेल आइकॉन भी, बेल बटन है, उसको भी ऑन कर दीजिए। तो दोस्तों, आज हम Crocin ड्रॉप के बारे में बात कर रहे हैं। तो अभी जानेंगे कि इसमें, इसके अंदर मेडिसिन क्या है, इस ड्रॉप और इस सिरप के अंदर कौन सी मेडिसिन है। paracetamol है, paracetamol सस्पेंशन है। paracetamol सभी लोग जानते हैं, फीवर की दवा और दर्द की दवा के रूप में जानते हैं। तो आज हम जानेंगे इसका यूजेस और डोजेस क्या है, इसका उपयोग क्या है और इसका डोज कितना है, इसको कितना बच्चे को देना है, किस हिसाब से। तो पहले जान लेते हैं इसका यूजेस क्या है। तो इसका यूजेस है एंटीपायरेटिक। एंटीपायरेटिक होता है fever reducing medicine. Fever reducing medicine मतलब जो बुखार को कम करे, ऐसी मेडिसिन जो अगर बच्चों में फीवर है तो उसको कम करे। और एनाल्जेसिक, एनाल्जेसिक मतलब अगर दर्द है, किसी प्रकार का दर्द है, बदन दर्द है, मसल पेन है, हेडक है या पेट दर्द हो रहा है, बच्चे को किसी प्रकार का उसको दर्द है, शरीर में अकड़न है, तो ये सारी चीज़ों के लिए ये दवा काम करती है। सर्दी जुकाम भी हो गया है, उसमें भी उसको कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो भी डॉक्टर्स ये मेडिसिन को प्रेस्क्राइब करता है। तो इसके मल्टीपर्पज़ यूजेस हैं। तो अब अगर हम इसके डोजेस की बात करें तो इसका जो डोजेस है ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। जिस जितना केजी का आपका बच्चा है, जितना किलो का आपका बच्चा है, उस हिसाब से आपको देना है। अगर आपका बच्चा साढ़े तीन किलो से साढ़े पाँच किलो है तो उसको zero point six to eight M L, मतलब पॉइंट एट एम एल उसमें दिया रहेगा। वो जो उसका ढक्कन दिया रहता उसमें ऐसे आपको दिया रहेगा। तो कितना, साढ़े तीन से पाँच किलो के बच्चा है तो उसको छः से आठ पॉइंट में जो एम एल है, और साढ़े पाँच से साढ़े आठ है तो उसको आठ से बारह, और अगर साढ़े आठ से जो है आपका बच्चा बारह किलो तक है तो उसको जो है बारह से वन पॉइंट टू से जो है वन पॉइंट फाइव जो है एम एल देना है, वो उसमें वहाँ पे बना रहता है। तो इस वीडियो में आप पॉज करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा। बाकी अगर इस ड्रॉप के हम साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें तो इसका ओवरडोज बच्चे के लिए साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स हो सकता है।
कई बच्चों में बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती हैं। तो ये डोज लेने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस, ये जो मैंने डोजेस के बारे में बताया इसे जान लें, अपने बच्चे का पूरा वजन करें तभी ये मेडिसिन लें, नहीं तो इसका साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, अकड़ी आ सकती है और मिर्गी जैसी बीमारी भी हो जाती है और किसी को लीवर में इन्फेक्शन हो जाता है या लीवर में स्वेलिंग सूजन हो जाता है। ऐसे बच्चों को बहुत सारे मेजर प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो इसको बचने के लिए क्या करना है, इसका प्रिकॉशन क्या है, इसके बचाव क्या है कि इसको डॉक्टर के सलाह से ही लें और जान लें कि बच्चे का वज़न कितना, ये सबसे ज़रूरी है। तो थैंक यू वेरी मच. अगर ये मेरा वीडियो आपके लिए उपयोगी रहा आ, तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिए और इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब का रेड बटन प्रेस करेंगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा।